हालमा लेवाईल नीटनी परिक्साना एलन अमदावदना वित्यार थी वेद पटेल ले मेडव्यो नीट माँ एर जीरो वन मेडवता समगर भारत माँ टोच पराव्यो छे मारू नाम वेद पटेल छे माइनम इस वेद पटेल एलन के साथ मैं पिछले छे साल से हूँ में सेवन स्टैंडर से और अभी इस बाए मेरा रिजर्ट नीट में सेवन ट्वेंटी ऑन सेवन ट्वेंटी आया है एंड अफकॉस एम वेरी हैपी फॉड़ाट एंड उसका माराइ मेरी हु कि अफकॉस आपर आपॉस एंड शॉड़ाट यूजर्ड शॉड़ाट बाल भी होग्स हो इम्स दिली मिल जाये एंड ब्यूस प्या काई की अविड़ाट नेगी सब्सक्राइब दो एलंके क्लास के अलावा मैं करता था कि अलाबा कांथ, जो कुton company में शुचिक स्ट्डी तर्टि जो उस्य दिन वह तुममने हो जार। कि ए कू स्टार्टिंग में मैं ट्राइब करता था कि मैं कंटिन्यूस एट आज स्लीप ले पाऊ और अफकॉस टीचर्स का तो मतलब आप जब भी उनसे कुछ भी पूछे यार अल्वेस देर फॉरस मतलब डाउट भी पूछो अभी जो पांच मई दोजार चोईश को नीट का जो एक्जाम हुआ था उसका रिजल्ट अभी चार जूल को डिक्लेर हुआ जिसके अंदर आल ओवर इंडिया से एलन से 26 स्टूडेंट्स जो है वो परफेक्ट स्कोर यहने कि 720 आउट ओफ 720 पर है और एलन एहमदाबाद से भी हम लोगोंने परफेक्ट स्कोर दिया है वेद पटेल जिन्होंने 720 आउट ओफ 720 गेन करे हैं जो कि पहली बार ही एलन एहमदाबाद से है क्योंकि 2020 के अंदर यह आफताब ने एलन कोटा से बनाया था और उसके बाद यह ऐसा मौका है जब लबग 67 स्टूडेंट्स ने 720 आउट ओफ 720 गेन करे हैं एलन एहमदाबाद जो कि हमेशा से बढ़िया रिजल्ट्स देता आया है इस बार खुद ने ही खुद का रिकॉर्ड तोड़ा है और ह 550 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 680 प्लस स्कोर किया है। और 650 अबब साथ करने वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो 153 स्टूडेंट्स हैं। एक्जाम्स थोड़े से आसान हो रहे हैं लेकिन यह एक्जाम ने कंसिस्पेन्श का ही होता है और यहाँ पर वेदने और बाकी ब अंदरा का स्कोर करा है जो कि गुजरात के अंदर टॉपमोस स्कोर है और वहीं पर वेद पटेल का भी जो 720 आउट आउट आफ 720 है वो गुजरात के अंदर फॉस्ट ही है क्योंकि उनकी जो 67 स्टुडेंट्स है उनके अंदर रैंक 40 है बट गुजरात के अंदर वो फॉस्ट ह हैं तो total in all कहा जाए तो बच्चों की जो मेहनत है वो रंग लाई है क्योंकि हम लोगों को भी यही देखना होता है कि चाहे exam के rules कोई भी हो आपको उनी rules के according play करना होता है और इन बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है और they have come out with flying colors. So congratulations to all the students.